नमस्कार दोस्तों, मैं Vinod Kartik Nitya Classes पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। भाई दोस्तों, मैं एक और नया सेशन आपके लिए लेकर आया हूं जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो दोस्तों, मैं यहां एक और क्लास की शुरुआत करने जा रहा हूं और कल आप लोगों ने देखा होगा टेस्ट भी आपका हो चुका है। क्या टेस्ट में आपने परफॉर्मेंस दिया है वो आपको पता होगा और यहाँ बहुत ही ज़बरदस्त ऐसे ही हर सप्ताह आपको टेस्ट मिलेगा, एक टेस्ट आपके सामने आया करेगा पचास क्वेश्चन का। ठीक, तो दोस्तों कल का कल छोड़ते हैं, चलो आज की बात करते हैं। आज क्या लेकर आए हैं पिटारे में आज का नया क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए जल्दी से। रात्रि के समय में पेड़ पौधों के नीचे सोना नहीं चाहिए, क्यों? रात्रि के समय पेड़ पौधे केवल कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त करते हैं, रात्रि के समय पेड़ पौधे केवल ऑक्सीजन मुक्त करते हैं, रात्रि के समय पेड़ पौधों के नीचे गर्मी होती है, या रात्रि के समय पत्तियां अधिक गिरती हैं। तो आपको पता होगा कि जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होती है और इस प्रक्रिया के फलस्वरूप जो है ऑक्सीजन बनती है, ऑक्सीजन मुक्त होती है। ठीक, लेकिन रात में क्या होता है, सूर्य का प्रकाश नहीं होता। यहां पर उन पौधों को ध्यान में रखकर बात की गई है जो दिन में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, यानी कि जो सूर्य के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, उन पौधों को ध्यान में रखकर इस क्वेश्चन को बनाया गया है। तो यहां अगर उस आधार पर इसका आंसर देखते हैं तो रात्रि के समय पेड़ पौधे केवल कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, क्योंकि रात में सूर्य का प्रकाश नहीं होता। अब आप कुछ लोग सोचेंगे कि सर हमने तो कुछ, आपने अब से पहले भी बताया था कि कुछ पौधे रात में भी और जो प्रकाश होता उसमें भी जो है प्रकाश संश्लेषण करते हैं, तो बिल्कुल सही बात है। जो जलीय पौधे होते हैं चंद्रमा के प्रकाश में भी, और जो आपके आ, होम प्लांट होते हैं, जो indoor plant, sorry indoor plant जो होते हैं वो भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। जैसे कि मान लिया लाइट जल रही है तो लाइट के अंदर जो घर की लाइट का प्रकाश होता है, बल्ब के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। तो वो सब पौधों के लिए नहीं होता। प्रकाश संश्लेषण के फलस्वरूप ये बिल्कुल फिक्स है कि जब भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी उसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन बनेगी ही और और CO2 जो है उसको ग्रहण किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा आपके सामने, बताइए बैरोमीटर में पानी की जगह पारे का प्रयोग किया जाता है, क्यों? पारे का घनत्व अधिक होता है, पारा चमकीला होता है जिसे बैरोमीटर का तल आसानी से पढ़ा जा सकता है, पारा द्रव अवस्था में धातु है या पारा उष्मा का सुचालक है, आपको ये बताना है। तो मैं बता देता हूं, पारा जो है एक चमकीला धातु है और ये शीशे की जो सतह होती है उस पर चिपकता भी नहीं है, जो शीशे की सतह है उस पर चिपकता भी नहीं है।
ठीक, और पारा जल की तरह एक असामान्य गुण रखता है, जैसे कि वो पारा जो है द्रव अवस्था में एक एक अकेली ऐसे धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। पारा जो है रूम टेम्परेचर, एक रूम टेम्परेचर पर भी वो द्रव अवस्था में पाया जाता है। यानी कि आपने देखा होगा मेटल को जब गर्म किया जाता है, टेम्परेचर बढ़ाया जाता है, तब वो मेल्ट होती है, लेकिन पारा एक ऐसी धातु है जो रूम टेम्परेचर पर भी द्रव अवस्था में पाया जाता है। तो यहां इस क्वेश्चन के आंसर को अगर देखते हैं, क्वेश्चन के आंसर की अगर बात करते हैं तो यानी कि बैरोमीटर में की जगह पारे का प्रयोग किया जा किया जाता है। क्यों? तो यानी कि पारा चमकीला है, जिससे बैरोमीटर का तल आसानी से पढ़ा जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी वो बिल्कुल आपका सही आंसर होगा। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा। रीना महसूस करते हैं कि हाल ही में उसके शारीरिक गतिविधियां बढ़ गई हैं और तदनुसार उसके शरीर को पोषणीय आवश्यकताएं भी बढ़ गई हैं, यानी कि उसके शरीर की जो गतिविधियां हैं वो बढ़ गई हैं, तो उसी आधार पर उसकी पोषण की आवश्यकताएं हैं, उसके शरीर को जो आवश्यकताएं हैं वो भी बढ़ गई हैं। अब आपको निम्नलिखित खाद्य समूह में से कौन सा उसके शरीर की वर्तमान आहार संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए शामिल करना चाहिए, ये आपको बताना है। तो बहुत ही जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, आपके सामने आता हुआ बहुत जल्दी से, बहुत ही स्पीड के साथ में आपका आंसर आता हुआ। यहां पर आप लोग बहुत जोर से बहुत ही जबर, बढ़िया जबरदस्त जुड़े हुए हैं हमारे साथ। ऑप्शन ए अम्लीय फल केला मछली, अम्लीय फल मटर नट्स बादाम या अनाज केला मक्खन या फली दाल मछली। तो बहुत जल्दी से यहां इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, देखते हैं आप लोग क्या आंसर दे रहे हैं इसका। और अगर बात कर रहे हैं जब शरीर की गतिविधियां बढ़ जाती हैं तो सबसे ज्यादा जरूरत होती है किसकी? हाँ जी, कार्बोहाइड्रेट्स की। एनर्जी भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए और उनको वसा भी चाहिए, और वो सब कहाँ से मिलता है? यानी कि फल केला मछली, इसको देखें तो शायद नहीं होगा। अम्लीय फल मटर नट्स बादाम, यहां से भी सारी चीजें, लेकिन अनाज से, केले से और मक्खन से तीनों चीजें प्राप्त हो सकती हैं। कार्बोहाइड्रेट्स भी मिल सकता है आपको, जो विटामिन्स हैं वो भी मिल सकते हैं, और साथ के साथ में वसा है, प्रोटीन है, वो सभी चीजें यहां पर उन्हें मिल सकती हैं। इसलिए इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए एक शिक्षिका कक्षा में खाद्य भंडारण के लिए कुछ बिंदु सामपट पर लिखती है, इन पदार्थों को नमी से दूर रखना चाहिए।
पहला बिंदु। दूसरा, इन पदार्थों को बंद डिब्बे में रखना चाहिए। तीसरा बिंदु है, इन पदार्थों को साफ स्थान पर रखना चाहिए जिससे कि कीड़े मकोड़े, चूहे इनकी से इनकी रक्षा की जाए। अब शिक्षिका जो है किस पदार्थ के भंडारण के विषय में समझा रही है। अब यहां इसकी बात कर रहे हैं तो ऑप्शन ए सब्जी, ऑप्शन बी दूध, ऑप्शन सी गुड़, ऑप्शन डी मांस। अब यहां बंद डब्बे में रखना, नमी से दूर रखना, तो यहां अगर सब्जियों की बात कर रहे हैं तो सब्जियां तो बंद डब्बे में नहीं रखी जा सकती है, तो पहला ऑप्शन नहीं होगा। इन पदार्थों को बंद डब्बे में रखना चाहिए बिल्कुल, यानी कि दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं तो इसे बंद डब्बे में रखना चाहिए, लेकिन नमी से दूर कैसे रखें, क्योंकि दूध तो वैसे ही लिक्विड है। अगर तीसरी बात करते हैं गुड़ की, तो ये बिल्कुल सही बात है, इसको नमी से दूर रखना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, इनको बंद डब्बे में रखना चाहिए, दूसरा पॉइंट भी सही है। तीसरा, इन पदार्थों को साफ स्थान पर रखना चाहिए, कीड़े मकोड़े भी ना आए, तो तीसरा भी सही है। मांस की बात करते हैं तो चौथे ऑप्शन की, इन पदार्थों को नमी से दूर रखना चाहिए, ये भी नहीं हो सकता। इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, वो बिल्कुल सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बहुत ही जल्दी से आपके सामने, बहुत जल्दी से बताइए इसका क्या आंसर होगा, बहुत ही जल्दी से, बहुत ही स्पीड के साथ में आपको यहां पर इसका आंसर देना है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आया नहीं अभी यार, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, वृक्ष की आयु ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? शाखाओं की संख्या ज्ञात करना, वार्षिक वलों की संख्या ज्ञात करना, वृक्ष पर उपस्थिति पत्तियों की संख्या गिनना, या वृक्ष का व्यास या ऊंचाई ज्ञात करना। बहुत ही स्पीड के साथ में आपका आंसर आना चाहिए। बहुत जबरदस्त आंसर आप लोगों का यहाँ पर बहुत ही बेस्ट तरीके से आंसर आपके आ रहे हैं। वृक्ष की आयु ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? तो आपने देखा होगा जो आपका जब ऋतु परिवर्तन होता है तो ऋतु परिवर्तन में क्या होता है कि जो पौधा होता है, पौधे में वलों की संख्या बननी शुरू हो जाती है। जो वलय होते हैं जिनको इनकी संख्या बढ़नी शुरू हो जाती है, जब भी ऋतुएं चेंज होती है तभी हर ऋतु में एक वलय बन जाता है, पौधे में हर ऋतु में एक वलय बन जाता है और इन वलय की संख्या को ही काउंट करके एक, दो, तीन, चार, तीन वलयों की संख्या को ही ज्ञात करके उसकी आयु का पता लगाया जा सकता है। यानी कि इसका राइट आंसर, इससे वार्षिक वलों की संख्या, वृक्ष की आयु ज्ञात करना तो वार्षिक वलों की संख्या ज्ञात करना, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। दूसरा पॉइंट बिल्कुल सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, संसाधन संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपको ये बताना है। संसाधन संरक्षण वर्तमान पीढ़ी के भावी पीढ़ी के लिए त्याग है। संरक्षण का अर्थ पृथ्वी तथा उसके संसाधनों का बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग है। मिट्टी और जल दीर्घकालीन परिवर्तनीय संसाधन है, अतः इसके संरक्षण उपायों की आवश्यकता नहीं है, या संरक्षण का अर्थ प्राकृतिक संसाधनों का अनुकूलन उपयोग है। आपको बताना है बहुत जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा, आपके सामने क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से। यहां बहुत ही स्पीड के साथ में अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो मृदा जल को संरक्षित करने की आवश्यकता है, मृदा और जल को जो है संरक्षित करने की आवश्यकता है, क्योंकि अनेक कारकों के कारण मृदा और जल जो है वो प्रदूषित हो जाते हैं और इससे अनेक प्रकार की समस्याएं भी उपस्थित हो जाती हैं। तो अब मुझे बता दीजिए इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा। ये मैं आपको बता चुका हूं, बिल्कुल टोटल आपको बता दिया है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल सही होगा। मिट्टी और जल दीर्घकालीन परिवर्तनीय संसाधन है और उनके संरक्षण उपायों की आवश्यकता नहीं है। ये नेगेटिव क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर जो पूछा गया है वो नेगेटिव में ही पूछा गया है, गलत क्वेश्चन दिया ऑप्शन है ये यहाँ पर, और इसीलिए इसका राइट आंसर भी ऑप्शन तीन ही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, जब लोहे के चाकू में जब लोहे के चाकू में लकड़ी के हैंडल लगाए जाते हैं तो इस प्रक्रिया, इसे किस प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है? ऑप्शन ए पहले गर्म करना फिर ठंडा करना, दूसरा पहले ठंडा करना फिर गर्म करना, तीसरा पहले उबालना फिर ठंडा करना, चौथा बहुत ठंडा करना। अब आपको देखना है कैसे लोहे के हैंडल, लोहे के जो चाकू होता है उसमें लकड़ी के हैंडल लगाए जाते हैं किस प्रकार से। आपने देखा होगा जब कहीं कभी लोहार के पास गए होंगे तो वो पहले लोहे को गर्म करता है, अगर लोहा है कोई उससे पहले गर्म करेगा, और जो इस तरीके से ये आप चाहे घर पर प्रैक्टिकल कर सकते हैं, ये इस तरीके से इसमें एक ऐसे करके लगा हुआ होता है, तो इस हिस्से को वो गर्म करेगा, इस हिस्से को गर्म करेगा, जब वो गर्म हो जाएगा तो ये जो लकड़ी का हत्ता है ये वाला, ये लकड़ी का हत्ता है ये, ठीक। अब इस लकड़ी के हत्ते में यहाँ इसको पुश कर देगा, अंदर को एंटर कर देगा और फिर उसको ठंडा कर देता है तुरंत एकदम। जब हीट वाला पोर्शन लकड़ी में जाता है तो वो एकदम वहां से जल जाती है और जलने के बाद में अंदर घुस जाता है और उसको जब ठंडा करते हैं तो वो वापस अपनी जगह पकड़ लेता है। यानी कि पहले गर्म करना फिर उसको ठंडा करना, यानी कि ऑप्शन नंबर ए वो बिल्कुल पहले ही ऑप्शन को सही फिट बैठ रहा। पहले ठंडा करना गलत बात है, पहले उबालना गलत, बहुत ठंडा, यानी कि option number A is right answer इसका। लकड़ी के हैंडल को जब लोहे के चाकू में लकड़ी के हैंडल को लगाए जाते हैं तो किस प्रक्रिया से गुजरते हैं, तो पहले गर्म करते हैं फिर उसको ठंडा करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताइए जल्दी से। आजकल पाठ्य सहगामी पाठ्य सहगामी क्रियाओं में राष्ट्रीय सेवा योजना को मुख्य स्थान दिया जा रहा है, एक विद्यार्थी के रूप में आप इसे क्यों लेंगे? यह सामाजिक दायित्व की भावना उत्पन्न करती है, इसे विद्यालय में प्रवेश के कुछ नंबर मिल जाते हैं, तीसरा ये श्रम के प्रति आस्था उत्पन्न करता है, या चौथा एक और तीन दोनों। बताइए जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा। अगर यहाँ इसके क्वेश्चन के आंसर की बात कर रहे हैं तो पाठ्य सहगामी क्रियाओं में राष्ट्रीय सेवा योजना को बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान दिया जा रहा है और आप एक विद्यार्थी के रूप में अगर आप विद्यार्थी हैं तो इसको क्यों लेंगे, क्यों इसको बोलना चाहेंगे इसके बारे में, या क्यों इसको पढ़ना चाहेंगे, या क्यों इसके बारे में सीखना चाहेंगे, बताइए जल्दी से।
बहुत ही जल्दी से। और यहाँ अगर बात करते हैं राष्ट्रीय सेवा योजना के बात करते हैं तो ये सामाजिक कार्य कराए जाते हैं इसके थ्रू। जो राष्ट्रीय सेवा योजना है इसके थ्रू जो है सामाजिक कार्य कराए जाते हैं। इसमें विद्यार्थी को सामाजिक दायित्व की भावना का विकास होता है, क्योंकि विद्यार्थी स्वयं श्रमदान करते हैं और श्रम के प्रति आस्था उत्पन्न करते हैं, यानी कि ये सामाजिक दायित्व की भावना उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल पहला कथन इसका सही है। इससे विद्यालय में प्रवेश के कुछ नंबर मिल जाते हैं, गलत बात है। ये श्रम के प्रति आस्था उत्पन्न करता है, ये भी सही, यानी कि एक और तीन सही है, एक और तीन है, तो इसका ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए वायुमंडल के ओजोन पर संरक्षण से क्या हानि होगी, ये आपको बताना है। पृथ्वी की सतह का औसत तापमान धीरे धीरे बढ़ेगा, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी, पैराबैंगनी किरणों की बढ़ी हुई मात्रा पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगी या ध्रुवीय भंडारण के पिघलने से समुद्र तल ऊपर उठ जाएगा। तो बताइए जल्दी से वायुमंडल के ओजोन परत क्षरण से क्या हानि होगी। तो यहां अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो ओजोन परत ऑक्सीजन का ही एक अपरूप है। ओजोन जो है ऑक्सीजन का ही, यानी कि ऑक्सीजन के तीन अणुओं को जोड़कर तब जाकर एक ऑक्सी ओजोन का अणु बनता है, ठीक। यानी कि ओजोन परत जो है ऑक्सीजन का ही एक अपरूप है, इसमें तीन अणु मिलाए जाते हैं ऑक्सीजन के, ये तीन अणु, यू भी ऑक्सीजन, ये भी ऑक्सीजन, ये भी ऑक्सीजन को मिलाकर तीन ऑक्सीजन, इसका जो फॉर्मूला वो भी ओ थ्री के है, ठीक। और ये समताप मंडल में स्थित होती है और ये पैराबैंगनी किरणों के प्रवेश को रोकती है। और अगर इस ये इसको क्षरण हो जाएगा तो जो पृथ्वी पर आने वाली पैराबैंगनी किरणें हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन में जो दिया है, जो पैराबैंगनी किरणें हैं वो पृथ्वी पर पहुंचनी शुरू हो जाएंगी, इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, क्या अभिभावक क्या अभिभावकों को अपने बच्चों को गृह कार्य करवाने में सहयोग देना चाहिए? यदि हाँ तो इससे अभिभावक अपने बच्चों की प्रगति का पता चलता रहेगा। यदि नहीं, क्या यह अभिभावकों पर अतिरिक्त बोझ है? नहीं, बच्चों को अपना गृह कार्य स्वयं करना चाहिए, या हाँ इससे बच्चे गृह कार्य अवश्य कर लेंगे। तो ये कोई ऑब्जेक्टिव इसका लॉजिक नहीं है। नहीं, बच्चों को अपना गृह कार्य स्वयं करना चाहिए ये भी नहीं होगा, क्योंकि हेल्प करनी बहुत जरूरी है। नहीं, अभिभावकों के अतिरिक्त बोझ है, ये भी गलत बात है। लेकिन हाँ, अगर अभिभावक बच्चों की बच्चों का होमवर्क कराते हैं, उनके साथ बैठते हैं, तो उससे क्या होता है, तो उन्हें पता होता है अपने बच्चों का कि मेरा बच्चा अब तक कितना सीख चुका है, कितना उसने प्रगति की है, या वो पढ़ रहा है कुछ स्कूल में या नहीं पढ़ रहा है, कितना ग्रोथ की तरफ चल रहा है या वो डिमोट डिमोटिवेट की तरफ चल रहा है, ठीक। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर ए।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए सूक्ष्म शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, ये बताना है। छोटे पैमाने पर पढ़ना ताकि अधिगम सुसाध्य हो सके। दूसरा है ऐसे स्तर पर पढ़ाना ताकि विद्यार्थी पर पाठ्यचर्या का बोझ कम हो। तीसरा है प्रभावी अधिगम शिक्षण के लिए अवधारणाओं को छोटे-छोटे कौशलों में तोड़ना या बहुत कम शिक्षण करना। बताइए जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा। आपके सामने क्वेश्चन है, बहुत ही जल्दी से सूक्ष्म शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही होगा ये आपको बताना है। बहुत ही स्पीड के साथ में आप बताइए। अगर यहाँ इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो सूक्ष्म शिक्षण के संदर्भ में कौन सा आंसर सही होगा, तो सूक्ष्म शिक्षण अधिगम को छोटे-छोटे खंडों में बांटता है। सूक्ष्म शिक्षण आपने लेसन प्लान बनाए होंगे तो छोटे-छोटे पैराग्राफ के आधार पर हम उसको पढ़ाते हैं। उसको छोटे-छोटे पैराग्राफों में एक पैराग्राफ पढ़ा दिया, दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे करके हम उसको पढ़ाते हैं। उससे क्या मकसद क्या होता है कि उससे जो भी हमें कुछ बात समझानी होती है थोड़े-थोड़े टुकड़ों में उसे आसानी से समझाया जा सकता है। यानी कि छोटे पैमाने पर पढ़ाना ताकि अधिगम जो है सुसाध्य हो सके। या कोई सा और बताइए जल्दी से, बताइए बहुत जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा आपके सामने। प्रभावी अधिगम शिक्षण के लिए अवधारणाओं को छोटे कौशलों में तोड़ना, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा आपके सामने। निम्न तत्वों में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन दोनों में होता है? Option A phosphorus, option B nitrogen, option C sulphur, option D carbon dioxide. बताइए नीचे कुछ तत्व दिए गए हैं, इनमें से कौन सा है जो आपका कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन दोनों में पाया जाता है? आपको यह बताना है। जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए कौन सा होगा। कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन दोनों में पाया जाने वाला कौन सा तत्व है? फास्फोरस होगा, नाइट्रोजन होगा, सल्फर होगा या कार्बन होगा। अगर बात करते हैं कार्बन की तो कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन का एक सामान्य तत्व है कार्बन जो है। कार्बन, क्योंकि कार्बन जो है कार्बोहाइड्रेट्स में भी पाया जाता है और आपका किसमें पाया जाता है? प्रोटीन में भी पाया जाता है। अगर बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की तो कार्बोहाइड्रेट्स ऊर्जा देने का काम करता है। कार्बोहाइड्रेट्स जो है एक ऐसा यौगिक है जो इसमें ऊर्जा देने का काम करता है और इसका जो मिश्रण होता है C H O, C six H twelve O six, ये आपका कार्बोहाइड्रेट्स का फॉर्मूला है, यानी कि इसमें कार्बन पाया जाता है। अगर बात करते हैं प्रोटीन की तो प्रोटीन में सल्फर है, फास्फोरस है, आयरन, ये कुछ ये पाए जाते हैं, कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है।
कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है और, और भी अलग थोड़े से कुछ यौगिक पाए जाते हैं, जैसे सल्फर हो गया है, फास्फोरस है, आयरन है, इनकी भी मात्रा प्रोटीन में पाई जाती है। यानी कि इसमें भी कार्बन है और इसमें भी कार्बन है, तो यानी कि कार्बन ही एक ऐसा तत्व है जो दोनों में पाया जाता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर फोर वो बिल्कुल सही है, जो भोजन के पोषक तत्वों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यानी कि भोजन के जो जो हमारा भोजन है ये कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए कक्षा में प्रजातांत्रिक पर्यावरण की भूमिका क्या है? विद्यार्थियों के बहुमुखी व्यक्तित्व का विकास करना, विद्यार्थियों में अपेक्षित अभिवृत्ति का विकास करना, एक या दो दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से आपको बताना है, बहुत ही जल्दी से इसका राइट आंसर आपकी स्क्रीन पर आता हुआ, बहुत जल्दी से। तो कक्षा में प्रजातांत्रिक पर्यावरण की मुख्य भूमिका होती है विद्यार्थियों के बहुमुखी व्यक्तित्व का विकास करना, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, विद्यार्थियों में अपेक्षित अभिवृत्तियों का विकास करना, ये भी बिल्कुल सही बात है। और जब दोनों सही हैं तो एक और दो दोनों, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। दोनों ही सही हैं और चौथा तो कोई है नहीं, तो बिल्कुल ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, पर्यावरण अध्ययन को समेकित रूप से पढ़ाने के लिए किस विधि को अपनाना होगा? ऑप्शन ए, भाषा और विज्ञान को समेकित करना, दूसरा वास्तविक प्रक्रिया को संकल्पनाओं के साथ एक करना, या जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान में समानता ज्ञात करना, या तथ्यों और सिद्धांतों में संबंध स्थापित करना। तो बहुत जल्दी से बताना है आपको इसका राइट आंसर क्या होगा आपके सामने। बताइए, पर्यावरण अध्ययन को समेकित रूप से पढ़ाने के लिए किस विधि को अपनाना होगा? तो यहाँ अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो पर्यावरण अध्ययन में सर्वाधिक महत्व जो होता है वास्तविक क्रिया और संकल्पनाओं को देना आवश्यक होता है। जितनी भी वास्तविक क्रियाएं होती हैं उनको और संकल्पनाएं होती हैं उनको सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण महत्व दिया जाता है और इससे बच्चे जो होते हैं पर्यावरण के प्रति समझ विकसित करते हैं। और यहाँ इसका राइट आंसर की अगर बात करते हैं तो पर्यावरण अध्ययन को समेकित रूप से पढ़ाने में किस विधि को अपनाना चाहिए, तो वास्तविक प्रतिक्रिया संकल्पनाओं के साथ करना, यानी कि ऑप्शन नंबर दो वो बिल्कुल सही होगा। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए संतुलित आहार में प्रोटीन युक्त पदार्थों का होना आवश्यक है क्योंकि ये शारीरिक अवयवों के निर्माण में सहायक हैं, ये ऊर्जा की उत्पत्ति में अधिक उपयोगी होते हैं, ये शरीर में स्फूर्ति बनाए रखते हैं, ये आंखों को स्वस्थ बनाए रखने में सहायता करते हैं। बताइए जल्दी से, संतुलित आहार में प्रोटीन युक्त पदार्थों का होना क्यों आवश्यक है? तो भाई प्रोटीन के बारे में तो आप सब लोग जानते ही हैं कि प्रोटीन शरीर के लिए क्यों आवश्यक है। ठीक, बहुत जल्दी से बताइए, ये शारीरिक अवयवों के निर्माण में सहायक होता है, बिल्कुल सही बात है।
प्रोटीन जो है शरीर के अवयवों में ये ऊर्जा की उत्पत्ति में अधिक उपयोगी है। ऊर्जा के लिए तो भाई कार्बोहाइड्रेट का होना आवश्यक है। ऊर्जा की बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट चाहिए। ये शरीर में स्फूर्ति बनाए रखते हैं, स्फूर्ति के लिए विटामिन चाहिए और ये आंखों के लिए इसमें भी विटामिन चाहिए। तो यानी कि ये शरीर के अवयवों के निर्माण में सहायक है। प्रोटीन अंगों के निर्माण, अंगों का निर्माण, निर्माण करता माना जाता है और प्रोटीन ही ये पूरे शरीर का निर्माण करता है। बाल हैं और बालों का निर्माण भी जो है प्रोटीन के द्वारा ही होता है। ठीक है, कैरोटीन बोला जाता है जिसको, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताइए साल, सागौन, बांस, शीशम किस बायोम के वृक्ष हैं? मानसूनी बायोम के हैं, रूम, रूम सागरीय बायोम है, विषुवत रेखीय बायो, वन बायोम है, मानसूनी सदाबहारी बायोम है। ये कौन सा इसका राइट आंसर होगा ये बताना है। साल, सागौन, बांस तथा शीशम किस बायोम के वृक्ष हैं ये आपको बताना है। तो साल है, सागौन है, बांस है, शीशम है, ये मानसूनी वन के अंतर्गत आते हैं और ये अनुकूलता स्थापित करने के लिए अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। ये अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। और इसका राइट आंसर की अगर बात करते हैं तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए, मानसूनी बायोम। ऑप्शन नंबर ए वो बिल्कुल सही आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा आपके सामने, बताइए बहुत जल्दी से, बालक की शिक्षा में कार्य और खेल महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बालक की शिक्षा में कार्य और खेल महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं क्योंकि खेल में बच्चे अधिक रुचि लेते हैं, या खेलने के बाद बालकों की रुचि पढ़ाई में बढ़ जाती है, या खेल के माध्यम से बालक जटिल ज्ञान को बड़ी सहायता से सीख लेते हैं, या खेल के से बालक का शारीरिक विकास होता है। आपको ये बताना है। तो यहाँ अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो बालक की शिक्षा में कार्य और खेल महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि खेल खेल में बच्चे बहुत बड़े ज्ञान को भी आसानी से सीख लेते हैं। जटिल से जटिल जितनी भी जो भी ज्ञान बच्चे को हम देना चाहते हैं वो खेल के माध्यम से सीख लेता है, क्योंकि बच्चे का मन सबसे ज्यादा खेल में लगता है। और यहाँ इस क्वेश्चन के आंसर की बात कर रहे हैं तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल सही होगा। खेल के माध्यम से बालक जटिल से जटिल बड़ी सहजता से सीख लेता है। ठीक है, जटिल से जटिल ज्ञान को भी सहजता से सीख लेता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा। एक शिक्षक अपनी कक्षा में एक विद्या शिक्षार्थी को मरुस्थलीय पौधों की तीन विशेषताएं लिखने को कहता है।
मरुस्थलीय पौधों की तीन विशेषताएं लिखने को कहता है, तो शिक्षार्थी इन तीन पौधों की विशेषताओं को निम्न प्रकार से लिखता है। पहला, इन पौधों की पत्तियां बहुत छोटी अनुपस्थित होती हैं, इनका तना कठोर होता है, इन पौधों पर कांटे पाए जाते हैं। शिक्षार्थी द्वारा लिखी गई इन विशेषताओं में सही कौन सी है आपको ये बताना है। पहली और दूसरी सही है, दूसरी और तीसरी सही है, एक और तीन सही है, या एक दो और तीन सही है, ये आपको बताना है। तो यहाँ इस क्वेश्चन के अगर आंसर की बात कर रहे हैं, मरुस्थलीय पौधों की अगर बात करते हैं तो इनकी पत्तियां छोटी होती हैं, अनुपस्थित होती हैं। क्यों? क्योंकि जो वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है वो कम हो। भाई मरुस्थल पौधे होते हैं, मरुस्थल में जो क्या होता है पौधे, क्योंकि वहां पानी की कमी पहले से ही है, तो पानी को पत्तियों का काम होता है वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया के द्वारा जो जल होता है उसको उड़ाया जाने का काम भी पत्तियों का ही होता है। तो वाष्पोत्सर्जन, पत्तियां जितनी ज्यादा होंगी वाष्पोत्सर्जन उतना ही ज्यादा होगा, और जितनी पत्तियां कम होंगी, जितनी पत्तियां छोटी होंगी, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया उतनी ही कम होगी, इसलिए उनकी पत्तियां छोटी होती हैं। ठीक, पत्तियां छोटी और अनुपस्थित। और दूसरी बात, इनका तना कठोर होता है, इनका तना जो है बहुत कठोर होता है, और पत्तियां जो हैं कई बार पत्तियां वाष्पोत्सर्जन को रोकने के लिए कांटों में बदल जाती हैं, यानी कि वो कई बार कांटों में बदल जाती हैं और कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं, ऐसे कह सकते हैं। तो इसका राइट आंसर एक दो तीन तीनों ही पॉइंट सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा। बताइए, विद्यालय में आयोजित की जाने वाली विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं के बारे में आपकी क्या राय है? आपको ये बताना, विद्यालय में आयोजित की जाने वाली विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं के बारे में आपकी राय क्या है? ये सभी शिक्षा की आवश्यकता आवश्यकता अंग हैं या इससे पाठ्य पठन पाठन में बाधा पड़ती है? तीसरा, इससे बच्चों में सामा सामित्रिक गुणों की और सहभागिता का विकास होता है या इनसे छात्र और अध्यापकों का मनोरंजन होता है, ये आपको बताना है। विद्यालय में आयोजित की जाने वाली विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं के बारे में आपकी क्या राय है? तो ये भी शिक्षा के आवश्यक अंग हैं या इससे पठन पाठन में बाधा पड़ती है, ये तो गलत बात होनी चाहिए। इसमें बच्चों के सामरिक गुणों का सहभागिता का विकास होता है, तो भाई मुझे तो पता नहीं है, बाकी इसका आंसर तो आप लोगों को ही देना पड़ेगा। क्या इसका आंसर आप लोग दे रहे हैं बताइए बहुत जल्दी से। तो बिल्कुल सही, ये इससे बच्चों का जो शामिल सभी प्रकार के गुण जो होते हैं उनके और उनकी सहभागिता के बारे में जो सहभागिता है उसका विकास होगा। बिल्कुल विद्यालय में जितनी भी सहगामी पाठ्य क्रियाएं कराई जाती हैं उनको संपन्न कराया जाता है, उससे बच्चों में सभी गुणों का और उनकी सहभागिता का विकास होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए जल्दी से।
एक अध्यापक को कक्षा में पढ़ाते समय सबसे अधिक प्रसन्नता तब होती है जब छात्र एक दूसरे से प्रश्न पूछकर लिखते हैं, सभी छात्र शांत होकर ध्यानपूर्वक सुनते हैं, ब्लैक बोर्ड पर लिखे को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखते हैं या शिक्षण के सम, समय प्रश्न पूछते हैं। तो बताइए जल्दी से क्या होगा। एक अध्यापक को कक्षा में पढ़ाते समय सबसे अधिक प्रसन्नता तब होती है जब एक छात्र एक दूसरे से पूछकर लिखते हैं, बिल्कुल गलत बात है। सभी छात्र शांत होकर ध्यानपूर्वक सुनते हैं, हाँ कुछ हद तक इसको माना जा सकता है। ब्लैक बोर्ड पर लिखे को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखते हैं, बिल्कुल गलत बात है। शिक्षण के समय प्रश्न पूछते रहते हैं, बिल्कुल शिक्षण से संबंधित जो बच्चा प्रश्न पूछेगा वही एक्टिव बच्चा भी होता है, यानी कि उससे पता चलता है कि हाँ बच्चा कुछ सीख रहा है। जब वो प्रश्न करता है, प्रश्न पूछता है बार बार कि सर, सर ये क्या होता है, सर इसको कैसे करेंगे, इसको किस प्रकार से करेंगे, इसका क्या मतलब होता है, तो वो बच्चा सबसे ज्यादा जो एक्टिव बच्चा होगा वही प्रश्न पूछेगा, वरना दूसरा तो चुप अपना लिखता रहेगा। यानी कि इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि शिक्षण के समय प्रश्न पूछते रहते हैं, एक्स्ट्रा नहीं जो पढ़ाई से संबंधित होते हैं। ठीक, बहुत बढ़िया आंसर आप लोगों के आ रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा आपके सामने। मानव जीवन के लिए आवश्यक वस्तुओं, गैस, ईंधन आदि को पर्यावरण विषय में सम्मिलित करने का मुख्य कारण क्या है, आपको ये बताना। संरक्षण के लिए है, उपलब्धता जानने के लिए है, नष्ट करने के लिए है, उपयोग पर रोकथाम करने के लिए है। जल्दी से बताइए, मानव जीवन के लिए आवश्यक वस्तु में गैस, ईंधन आदि को पर्यावरण विषय में सम्मिलित करने का मुख्य कारण क्या है, जल्दी से आपको बताना है। बहुत ही स्पीड के साथ में बहुत बढ़िया क्वेश्चन है आपके सामने। और अगर मैं इस क्वेश्चन के आंसर की बात करता हूं तो पर्यावरण संरक्षण के अध्ययन से यह आवश्यक चीजों को समुचित उपयोग करना सिखाता है। ये जो है आवश्यक चीजों को, जो आवश्यक चीजें होती हैं उनका समुचित उपयोग करना सिखाता है, यानी कि उनका उपयोग हम कैसे करना है, कितना करना है, वो सारी चीजें सिखाता है। यानी कि अगर मात्रा कम है तो उसका बचत करनी पड़ेगी और अगर मात्रा ज्यादा है तो हम ज्यादा खर्च कर सकते हैं, यानी कि उनका संरक्षण करना बहुत ही आवश्यक है। यानी कि ऑप्शन नंबर एक वो बिल्कुल सही है। वो संरक्षण के लिए गैस है, ईंधन है, इनका पर्यावरण विषय से सम्मिलित करने का जो मुख्य कारण है उसके संरक्षण के विषय में जागरूक करना है। इसके बाद अगर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, बहुत ही जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविता और कहानी को कथन का प्रयोग करना। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविता और कहानी और कहानी कथन का प्रयोग करना।
क्या है? बच्चों में विद्या विद्यमान भाषिक और सांस्कृतिक विविधता को ध्यान में रखता है, उचित दिशा में बच्चों की ऊर्जा को संकेंद्रित करता है, पाठ को आनंददायक और रोचक बनाने में मदद करता है, या स्थानीय विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता का विकास करने में मदद करता है। तो बताइए जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा। आपके सामने क्वेश्चन है, बहुत ही स्पीड के साथ में एक और आंसर आता हुआ आपका। यहाँ अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात कर रहे हैं तो पर्यावरण अध्ययन में कविता और कहानियों का जो समावेश करने का जो कल्पनात्मक क्षमता होती है उसका विकास होता है, और जो खोजी हुई प्रकृति है वो उसका एक भाग होता है। यानी कि कौन सा होगा बताइए जल्दी से भैया, आंसर अब तो मैंने दे दिया है, बहुत जल्दी से इसका बताइए। यानी कि स्थानीय विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति खोजने, कल्पना करने की और योग्यता के विकास करने का मदद करना, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ आपके सामने ये रहा, बताइए जल्दी से। नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी पर तैरता है, क्यों? ये आपको बताना है। नींबू का घनत्व नमकीन पानी से अधिक हो जाता है, नींबू का घनत्व नमकीन पानी से कम हो जाता है, नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, या साधारण पानी का घनत्व नमकीन पानी के घनत्व से अधिक होता है, ये आपको बताना है। बहुत ही स्पीड के साथ में आप लोगों के आंसर आ रहे हैं, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बहुत जल्दी से यहां पर आंसर दे रहे हैं। नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी पर तैरता है। तो भाई बताइए जल्दी से, आपको मालूम होगा नमकीन पानी जो है, नमकीन पानी का घनत्व जो होता है साधारण पानी की तुलना में अधिक होता है। खारे पानी का जो घनत्व होता है, जो खारा पानी होता है उसका भी घनत्व अधिक होता है। और यहां आपको बताना है तो इसका रीजन यही है कि जो नींबू है नमकीन पानी पर तैरता रहता है जबकि साधारण पानी में डूब जाता है। नींबू का घनत्व नमकीन पानी से अधिक हो जाता है, नींबू का घनत्व नमकीन पानी से कम हो जाता है, नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका कौन सा होगा भाई? अरे भाई अब तो बता दिया साहब, ये रहा तीन, ऑप्शन नंबर तीन, बिल्कुल बहुत बढ़िया आंसर आपका, बिल्कुल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अधिक समय, अधिक लंबे समय तक परिरक्षित किए जा सकते हैं, क्यों? क्योंकि कम तापमान पर भोजन की नमी का तत्व घट जाता है, या रेफ्रिजरेटर में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो रोगाणुओं को नष्ट करते हैं, या कम तापमान पर रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं, या रोगाणु कम तापमान पर नष्ट हो जाते हैं। तो यहाँ अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो कम तापमान पर भोजन के नमी घट जाती है, बिल्कुल गलत बात है। रेफ्रिजरेटर में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो रोगाणु को नष्ट करते हैं, वो रोगाणु ही नहीं वो बहुत सारी चीजों को भी नष्ट कर देते हैं। ऐसे भी अगर उसको ज़्यादा समय तक उसके अंदर रखा जाता किसी भी खाद्य पदार्थ को। कम तापमान पर रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं, रोगाणु कम तापमान पर नष्ट कभी नष्ट नहीं होते हैं। लेकिन हाँ, ऑप्शन नंबर तीन को देखें कि जब कम टेम्परेचर होता है तो उसमें जो भोजन को खराब करने वाले रोगाणु होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, वो उस टाइम पर निष्क्रिय हो जाते हैं, वो भोजन को खराब नहीं कर पाते हैं। जिसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीन वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए क्वथन और वाष्पीकरण में क्या अंतर है, आपको ये बताना है। क्वथन से द्रव का आयतन कम हो जाता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं। क्वथन में द्रव से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं देखा जा सकता। क्वथन से जल की अवस्था बदल जाती है जबकि वाष्पीकरण से नहीं। तीसरा, वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि क्वथन नहीं। तो यहाँ अगर इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं, क्वथन और वाष्पीकरण में जो मुख्य अंतर देखा जाए तो पहले को अगर बात करते हैं तो क्वथन से द्रव का आयतन कम हो जाता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। <coughs> ठीक, क्वथन में द्रव में से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं देखा जा सकता। बहुत सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं लेकिन ये गलत है, लेकिन ये गलत है जो इसका आंसर दे रहे हैं। दूसरे की अगर बात करते हैं, क्वथन से जल की अवस्था बदल जाती है जबकि वाष्प, दोनों में वाष्प बनती है, दोनों में ही वाष्प बनकर जल उड़ता है, तो भाई ये तो ये भी नहीं हो सकता है, कोई मेन रीजन नहीं है। वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है। अब यहां आपका दूसरा और चौथा दो पॉइंट निकल कर आते हैं, यहां पर दूसरा और चौथा दो पॉइंट आते हैं, दोनों में से कौन सा सुपीरियर है हमें देखना है। तो अगर इसमें देखा जाए, सुपीरियरिटी को अगर देखा जाए तो वाष्पीकरण जो है सदैव जल की सतह पर होता है। वाष्पीकरण जो है वो जल की सतह पर होता है, यानी कि वो यहां से होता है, और क्वथन जो है वो उसके निचले हिस्से से होता है, वो उसके निचले हिस्से से जब यहां पर किसी चीज में आग जलाई जाती है तब वो यहां से शुरू होता है। और जो वाष्पीकरण है, यानी कि किसी कपड़े को अगर हम फैला देते हैं तो वाष्प बनकर वो ऊपर की धूप के सहारे ऊपर उड़ जाती है, या धूप ना भी हो तो भी मौसम के आधार पर, उसके टेम्परेचर के आधार पर वो उड़ जाती है। लेकिन जो क्वथन है, अगर कोई की 100 डिग्री पर उबलना है, कोई अगर जल का, साधारण जल की अगर बात करते हैं, वो 100 डिग्री पर उबलना है तो वो 100 पर ही उबलेगा, ठीक है। तो यानी कि क्वथन जो है और वाष्पीकरण में जो मुख्य अंतर है, तो वाष्पीकरण जो है कोई भी टेम्परेचर हो, चाहे आपके धूप निकली हुई हो, चाहे आपको अब धूप ना निकली हो, अगर कपड़े को हमने घर के अंदर भी फैलाकर सुखा दिया है तो वो जो है वहां भी उसका पानी उड़ जाएगा, वाष्पित हो जाएगा, उड़ वाष्प बनकर उड़ जाएगा। और लेकिन अगर उबलने की बात करते हैं, क्वथन की बात करते हैं, तो वो 100 डिग्री पर ही उबलेगा। ठीक, तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 4 सबसे ज्यादा सुपीरियर है और इसका राइट आंसर भी ऑप्शन नंबर 4 वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, बताइए जल्दी से, प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए क्या? अर्धवार्षिक और वार्षिक वर्ष के अंत में वार्षिक परीक्षाएं। दूसरा कौन सा? छोटे बच्चों को उत्तीर्ण अथवा अनुत्तीर्ण के श्रेणी के अंतर्गत आंकने के लिए प्रत्येक सप्ताह गृह कार्य और कक्षा कार्य। तीसरा, शिक्षक द्वारा सतत और असंरचनात्मक तरीके से किए गए अवलोकन को अभिभावक और शिक्षकों के साथ बांटना या प्रत्येक सप्ताह औपचारिक परीक्षाएं और खेल तथा उन्हें प्रगति पत्र में दर्ज करना। तो बल जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। अगर यहाँ इस क्वेश्चन की बात करते हैं, प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए अर्धवार्षिक और वर्ष के अंत में वार्षिक परीक्षाएं, तो बिल्कुल गलत बात। आकलन का जो सर्वाधिक उपयुक्त तरीका है वो सतत और व्यापक आकलन है जिसमें शिक्षक, छात्र तथा अभिभावक शामिल हों, यानी कि शिक्षक भी हो, छात्र भी हो और अभिभावक भी उसके अंतर्गत होने चाहिए। यानी कि इसके राइट आंसर की अगर बात करते हैं, शिक्षक द्वारा सतत और असंरचनात्मक तरीके से अवलोकन में बच्चों और अभिभावकों के साथ बांटना, ये आपका ऑप्शन नंबर 3 वो बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर 3 जो है वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, किस प्रकार के छात्र, किस प्रकार के छात्र अध्यापक के लिए अधिगम संसाधन होते हैं? वे छात्र जो अवधारणाओं को सीखने में कठिनाई महसूस करते हैं, वे छात्र जो अवधारणाओं को सीख सकते हैं लेकिन सहपाठियों के कार्य की जांच नहीं कर सकते हैं, वे छात्र जो अवधारणाओं को सीख सकते हैं लेकिन अपने स्वयं के कार्य की जांच नहीं कर सकते हैं, वे छात्र जो सीख सकते हैं और स्वयं के, स्वयं के व अपने सहपाठियों के काम की जांच भी कर सकते हैं। तो किस प्रकार के छात्र अध्यापक के लिए अधिगम का संसाधन होते हैं? तो यहाँ इस क्वेश्चन के अगर आंसर की बात कर रहे हैं तो जो विद्यार्थी सीख सकते हैं और उनके कार्य का मूल्यांकन कर सकते हैं, जो सीख सकते हैं वे छात्र और स्वयं के और अपने साथियों के जो भी कार्य होते हैं उनका मूल्यांकन कर सकते हैं, वही अध्यापक के लिए अधिगम संसाधन का या संसाधन के रूप में कार्य कर सकते हैं। यानी कि इसका अर्थ यह हो सकता है कि वे सहपाठियों को सीखने में सहायता कर सकते हैं, जबकि जो शिक्षक है वो दूसरे विद्यार्थियों में व्यस्त हों। यानी कि इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 4 वो बिल्कुल सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा आपके सामने, छात्रों को प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण विषय पढ़ाना उनके निम्न में से कौन से प्राकृतिक संसाधन संरक्षण सीखने में सहायता करता है?
छात्रों को प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण विषय पढ़ाना उनका निम्न में से कौन सी प्रकृति संसाधनों का संरक्षण करना सीखने में सहायता करता है? ऑप्शन ए वायु और जल, ऑप्शन बी वन और वन्य जीव, सी पालतू और घरेलू जानवर, चौथा है बगीचों में उगने वाले पौधे। तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है, बहुत ही जल्दी से आपके सामने यहाँ इस क्वेश्चन के आंसर की अगर बात करते हैं तो बहुत ही स्पीड के साथ में आपका आंसर आना चाहिए। छात्रों को प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण विषय पढ़ाना निम्न में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन का संरक्षण करना सीखने में सहायता करेगा? तो वायु और जल, यानी कि प्राकृतिक संसाधन वे संसाधन होते हैं जो हमारे लिए प्रकृति में उपलब्ध होते हैं। प्राकृतिक संसाधन वे संसाधन होते हैं जो हमारे लिए प्रकृति में उपलब्ध होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, नवीनीकरण और अनवीनीकरण। ठीक है, नवीनीकरण की अगर बात करते हैं तो वायु है, सौर ऊर्जा है, जल है, मिट्टी है, ये हमारे साथ होते हैं। और इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, पर्यावरण प्रबंध का क्या कार्य है? पर्यावरण के विभिन्न घटकों का अध्ययन करना, पर्यावरण के विभिन्न घटकों को सतत बनाए रखने का प्रयास करना, या पर्यावरणीय तत्वों की आलोचना, या उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत ही जल्दी से आप लोगों का आंसर आपके सामने आना चाहिए। बताइए भाई क्या होगा इसका आंसर? बहुत स्पीड के साथ में आपका आंसर आना चाहिए। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा आंसर आप यहाँ दे रहे हैं। तो पर्यावरण का प्रबंध कार्य की अगर बात करते हैं, पर्यावरण प्रबंधन के जो विभिन्न घटक होते हैं, जो विभिन्न घटक होते हैं उनके घटकों को सतत बनाए रखने से संबंधित, यानी कि इसका उद्देश्य जो होता है जो भावी पीढ़ी के लिए संसाधनों को बनाए रखना है। इसका उद्देश्य जो होता है भावी पीढ़ी के लिए जो आ, क्या कहते हैं, जो संसाधन है उन साधनों को बनाए रखना इसका उद्देश्य है। यानी कि यानी कि ऑप्शन नंबर बी वो बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर बी वो बिल्कुल सही होगा। पर्यावरण के विभिन्न घटकों को सतत बनाए रखने का प्रयास करना बिल्कुल सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा, निरंतर और सतत व्यापक मूल्यांकन सीसीई में निरंतर शब्द प्राथमिक स्तर पर किस प्रकार के मूल्यांकन का प्रतिनिधित्व करता है, ये आपको बताना। अधिगम के लिए मूल्यांकन, अधिगम के रूप में मूल्यांकन, अधिगम में मूल्यांकन या अधिगम का मूल्यांकन। जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। और अगर बात करता हूं मैं, शिक्षण अधिगम के दौरान किया जाने वाला मूल्यांकन एक निरंतर निगरानी मूल्यांकन प्रक्रिया है, एक निरंतर निगरानी मूल्यांकन प्रक्रिया है और इसे अधिगम के लिए मूल्यांकन भी कहा जाता है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए वो बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर ए वो बिल्कुल इसका सही होगा। ठीक है, ये जो है रचनात्मक मूल्यांकन के समान होता है, इसे सीखने की कमियों को सहायतापूर्ण वातावरण में दूर करने के लिए किया जाता है। ठीक, और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आता हुआ ये रहा आपके सामने।
थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद। और उम्मीद कर रहा हूं कि क्लास आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर नए लर्नर्स हैं हमारे साथ में तो भाई जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मेरी क्लास डेली लाइव चलती है रात 9 बजे, ये यहाँ पर आप लोगों को लिखा हुआ मिल रहा है। और मैं यहाँ लगातार मैं यहाँ लगातार आप लोगों के लिए क्लास लेकर आता हूं। अगर आपने अब तक भी अपनी बुक से कुछ भी नहीं पढ़ा होगा तो आज से भी अगर आप अपनी क्लास लेनी शुरू करते हैं, यानी कि आज से भी पढ़ना शुरू करते हैं, तो आज से लेकर और जब तक एग्जाम है सिर्फ हमारे साथ बने रहिए, हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा। तो दोस्तों बहुत जल्द ही ये 30 नंबर का जो ईवीएस का पेपर आता है, कोशिश कर तैयारी रखें और 30 में से 30 लाने की, तब जाकर आप 28 और 29 ला सकते हैं। और हम टारगेट ही लेकर चलते हैं 28 का, क्योंकि लास्ट टाइम का जो प्रोसेस है हमारा, जितना भी पहले अगर रिकॉर्ड को उठाकर देखा जाए तो उसमें भी लगभग तेईस चौबीस का एवरेज आता था, लेकिन लास्ट टाइम का आया है हमारा 27 28 29 तक लास्ट टाइम का। और इसीलिए मैं कॉन्फिडेंस के साथ आप लोगों को कह सकता हूं कि अगर मेरी क्लास से अब से भी आप शुरू करते हैं तो 25 प्लस अब भी आपके आ सकते हैं। टेंशन फ्री, माइंड फ्री रखिए, बिल्कुल आराम से पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और मिलते हैं एक और नई क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।